इस वक्त की दोस्तों तमाम बेहद बड़ी खबरें, मुख्य समाचार आप लोगों के लिए लेकर के आए हैं, जहां पर एक एक करके चलेंगे। तमाम बेहद बड़ी अपडेट्स आप तक आगे इसी वीडियो के माध्यम से पहुंचाएंगे, इसलिए लगातार हमारे साथ आगे इसी वीडियो में बने रहिएगा। सभी बड़ी खबरें जानना आप लोगों के लिए बेहद ही जरूरी है। तो वहीं दोस्तों खबरों की तरफ बढ़ने से पहले अगर आप लोग भी राहुल गांधी और कांग्रेस पार्टी के समर्थन में खड़े हैं तो अभी इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत। दरअसल दोस्तों पहली बड़ी अपडेट आप लोगों को बताते चलें, अजीत पवार को शरद पवार ने दिया है दो दिन के अंदर डबल झटका। पहले दिन सांसद तो दूसरे दिन दो विधायक शरद पवार के खेमे में वापस लौटे। जी हां दोस्तों, अब शरद पवार का खेला शुरू हो चुका है। महाराष्ट्र की एकनाथ शिंदे सरकार में उप मुख्यमंत्री पद की शपथ लेने और एनसीपी को तोड़ने वाले अजीत पवार को दो दिनों के अंदर डबल झटका लगा है। शपथ ग्रहण के दिन ही शपथ समारोह में कथित तौर पर मौजूद रहने वाले एनसीपी के सांसद के शरद पवार के खेमे में लौटने के बाद अगले दो दिन के अंदर ही दो विधायक भी अजीत पवार को छोड़ करके शरद पवार के कैंप में लौट आए हैं। इन विधायकों में सतारा एमएलए मकरंद पाटिल और उत्तरी कराड़ विधायक बाला साहेब पाटिल हैं। बताते चलें आप लोगों को, अजीत पवार के शपथ के दौरान राजभवन में मौजूद शिरूर के सांसद अमोल कोल्हे ने कहा है कि वह शरद पवार के समूह में वापस जा रहे हैं। यानी कि कुल मिलाकर के देखा जाए तो माना जा रहा था कि अजीत पवार ने शरद पवार को झटका दिया है, लेकिन अब तो शरद पवार ने खेला करना शुरू कर दिया है और तमाम विधायक और सांसद अब वापस लौट रहे हैं शरद पवार के खेमे में, जो कि अजीत पवार के लिए बड़ा झटका है। इस समय की बड़ी अपडेट है दोस्तों, अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं। गर्मियों की छुट्टियां खत्म होते ही एक्शन में नजर आ रहा है सुप्रीम कोर्ट। मणिपुर हिंसा पर सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र और राज्य सरकार से मांगी है तत्काल रिपोर्ट। पूछा, हिंसा रोकने के लिए आखिर आपने क्या किया? जी हां दोस्तों, कोर्ट का सरकार से सीधा सवाल, बताइए हिंसा रोकने के लिए अब तक आप लोगों ने क्या-क्या उपाय किए हैं। और दूसरी तरफ आप लोगों को यह भी बताते चलें कि आर्टिकल 370 पर सुनवाई करेंगे सीजेआई चंद्रचूड़, बनाई है नई संवैधानिक बेंच। सुप्रीम कोर्ट में तीन साल पहले लिस्ट हुआ था केस। यानी कि कुल मिलाकर के देखा जाए तो यहां पर अब एक्शन में नजर आ रही है सुप्रीम कोर्ट पूरे मामले में। इसके साथ ही एक और अपडेट की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। विपक्ष की अगली बैठक अब 17 और 18 जुलाई को बेंगलुरु में होगी। जी हां दोस्तों, लोकसभा चुनाव में भाजपा का मुकाबला करने के लिए एकजुट हो रहे विपक्ष की अगली बैठक अब 17 और 18 जुलाई को बेंगलुरु में होगी। कांग्रेस के नेता केसी वेणुगोपाल ने ट्वीट कर इसकी जानकारी दी है। उन्होंने बताया है कि पटना में बेहद सफल बैठक के बाद हम 17 और 18 जुलाई को बेंगलुरु में अगली बैठक करेंगे। हम फांसीवादी अलोकतांत्रिक ताकतों को हराने और देश को आगे ले जाने के लिए एक साहसिक दृष्टिकोण पेश करने के लिए अपने अटूट संकल्प पर कायम है। ये यहाँ पर संयुक्त विपक्ष की तरफ से खबर सामने निकल के आई है होने वाली मीटिंग को लेकर के, और इसके साथ ही सूत्रों के अनुसार जानकारी आ रही है कि इस होने वाली बैठक में राहुल गांधी को लेकर के भी बड़ा ऐलान किया जा सकता है और माना जा रहा है कि राहुल गांधी को संयुक्त विपक्ष की तरफ से पीएम कैंडिडेट भी घोषित किया जा सकता है। दोस्तों, अगर आप लोग भी राहुल गांधी के समर्थन में हैं तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। अगली अपडेट आप लोगों को बताते चलें। एनसीपी में बगावत के बाद एकनाथ शिंदे के सामने संकट, अयोग्यता को लेकर के सुप्रीम कोर्ट में दायर हुई है याचिका, मुख्यमंत्री की कुर्सी अब खतरे में। जी हां दोस्तों, खबर आप लोगों को बताते चलें क्या कुछ है पूरा मामला। एनसीपी में बगावत के बाद अब महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे की विधानसभा से अयोग्यता का मामला एक बार फिर से सामने आ गया है। उद्धव ठाकरे की शिवसेना के नेता सुनील प्रभु ने इसको लेकर के सुप्रीम कोर्ट में याचिका दाखिल की है। उन्होंने मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे और उनके सहयोगी विधायकों की अयोग्यता का मामला अभी तक स्पीकर के पास लंबित रहने का हवाला दिया है। दरअसल दोस्तों बताते चलें, सुप्रीम कोर्ट ने हाल ही में आदेश दिया था कि अयोग्यता के मामले पर जल्द से जल्द स्पीकर फैसला लें, लेकिन ये मामला स्पीकर की तरफ से अभी भी लटकाया गया है, जिसके कारण अब उद्धव गुट एक बार फिर से सुप्रीम कोर्ट में पहुंचा है। याचिका में कहा गया है कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला आने के बाद भी अभी तक स्पीकर ने एकनाथ शिंदे और उनके साथ पार्टी से बगावत करने वाले विधायकों की अयोग्यता को लेकर के कोई भी फैसला नहीं लिया है, इसलिए अब सुप्रीम कोर्ट को इसमें अपना हस्तक्षेप करना चाहिए। ये यहाँ पर इस समय की बड़ी अपडेट है दोस्तों। दूसरी तरफ आप लोगों को बताते चलें, सुप्रीम कोर्ट के वरिष्ठ अधिवक्ता कपिल सिब्बल ने भाजपा पर लगाए हैं विपक्षी सरकारें गिराने के आरोप, सुप्रीम कोर्ट से तत्काल दखल देने की मांग कर दी है और इसके साथ ही यह भी आरोप लगाया है कि भाजपा खुलेआम पैसे का दुरुपयोग करके विपक्षी नेताओं को खरीदती है और सरकारें गिराती है, इसकी भी जांच होनी चाहिए। और इतना ही नहीं, कपिल सिब्बल ने तो यहां तक कह दिया है कि सरकारी एजेंसियों की सरकारें गिराने में क्या भूमिका रहती है उसकी भी जांच होनी चाहिए सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। यानी कि कुल मिलाकर के देखा जाए तो सुप्रीम कोर्ट के वरिष्ठ अधिवक्ता कपिल सिब्बल भी अब हमलावर हैं केंद्र सरकार पर। इसके साथ ही एक और बड़ी खबर की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। बंगाल पंचायत चुनाव, टीएमसी ने चुनाव प्रक्रिया में बाधा डालने के लिए राज्यपाल आनंद बोस के खिलाफ चुनाव आयोग को पत्र लिखा है। अपडेट आप लोगों को बताते चलें, पश्चिम बंगाल में 8 जुलाई को होने वाले पंचायत चुनावों से पहले टीएमसी ने राज्य चुनाव आयोग को चुनाव प्रक्रिया में बाधा डालने और राज्य में समानांतर सरकार चलाने के प्रयास के लिए राज्यपाल सीवी आनंद बोस के खिलाफ एक पत्र लिखा है। बताते चलें, टीएमसी के पत्र में कहा गया है कि माननीय राज्यपाल राज्य की सुविधाओं जैसे कि गेस्ट हाउस, सर्किट हाउस और परिवहन सुविधाओं का उपयोग करके भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं के साथ में बैठकें कर रहे हैं और ऐसा करना पश्चिम बंगाल पंचायत चुनाव अधिनियम की आदर्श आचार संहिता 2003 और भारत के संविधान का खुलेआम उल्लंघन है, इसलिए इन पर तत्काल प्रभाव से कार्रवाई होनी चाहिए।
ये यहाँ पर ममता बनर्जी की पार्टी टीएमसी ने मांग की है चुनाव आयोग से। तो वहीं एक और अपडेट की तरफ बढ़ते हैं। महाराष्ट्र सरकार में अजीत पवार की धमक से शिंदे गुट में खलबली, मंत्रियों ने सीएम से सीधी नाराजगी जताई है। जी हां दोस्तों, खबर आप लोगों को बताते चलें, महाराष्ट्र की सियासत में यहां पर लगातार हलचल देखने को मिल रही है। एनसीपी के नेता रहे अजीत पवार अपने कुछ विधायकों के साथ में महाराष्ट्र की सरकार में शामिल हो गए और वहीं इन सब के बीच में अब यहाँ पर खबर आ रही है कि एकनाथ शिंदे गुट में खलबली सी मची है। पूरे सियासी घटनाक्रम के बीच एक चर्चा यह भी है कि मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे को चिंता सता रही है। ऐसा क्यों है और इसके पीछे क्या संकेत है, आइए हम आप लोगों को बताते चलें। अजीत पवार और एनसीपी के बड़े नेताओं के यहां पर कदम के बाद जहां भाजपा मजबूत हुई है, वहीं शिंदे गुट में एक तरह से गहमा गहमी देखने को मिल रही है। इस सियासी घटनाक्रम के बाद जहां शिवसेना उद्धव गुट के नेता संजय राउत ने कहा था कि जल्द ही एकनाथ शिंदे के हाथ से मुख्यमंत्री का पद चला जाएगा, वहीं एकनाथ शिंदे की सक्रियता भी इस और इशारा करती हुई नजर आ रही है। उनके अंदर भी हड़कंप सा मचा है। शिंदे गुट के सभी मंत्रियों ने मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे से मुलाकात की है उनके निजी आवास पर और उन्होंने एनसीपी के सरकार में शामिल होने पर नाराजगी जताई है। और इसके साथ ही खबर तो यहां तक सामने निकल के आ रही है कि अब शिंदे गुट के कई विधायक वापसी कर सकते हैं उद्धव ठाकरे के खेमे में, क्योंकि बताते चलें इससे पहले जो मंत्रिमंडल का विस्तार होना था उसमें शिंदे गुट के कई विधायक शामिल होने थे, लेकिन एनसीपी के आने से यहां पर उन विधायकों को झटका लगा है जो मंत्री बनने वाले थे शिंदे के खेमे से। इस समय के दोस्तों आज की तमाम बेहद बड़ी खबरें, मुख्य समाचार थे जो हमने आप लोगों तक पहुंचाए। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया हो तो अभी इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा इन खबरों को शेयर कीजिएगा अपने सभी दोस्तों में, और चैनल पर न है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।